सुरू गाइस फाइनली डाग से हमने अपना फार्सल ले लिया है क्यों देखती है कसम से गाजी है हमारी गाहूं का चोतर यहां पर कारेक राम पांडव निर्तिया राम लीला हलो दोस्तों गुड मोर्निंग वेलकम बैक तुमाई चैनल स्वागत आपका एक और नए ब्लोक में दे भूमी की इन खुब सुरत से पहाड़ों है तो गाज अभी मेरी तयारी है नीचे गाउं में जाने की किसी सब्सक्राइबर ने कुछ बेज़ा है क्या बेज़ा है वह आपको आगे पता चल जाएगा और मेरे साथ है मेरे दोस्त क्या गिन रवाया तू तो अभी मैं अपने घर के नीचे आ गया हूँ तो आज मैं अपना गाउं अपने गाउं का मार्केट भी आपको दिखाऊंगा और किसी सब्सक्राइबर ने मेरे लिए क्या वेज़ा है कहां से वेज़ा है वह आपको आगे ब्लोग में पता चल जाएगा तो मैं अभी अपने घर के नीचे वाले रास्ते पे हूँ कीमत बता अपनी क्या है तरी मेरी कीमत मेरी कीमत का क्या खरीदने वाला हो ना भाई पर पहुंच चुके हैं देखो जिस दिन एक्सिडेंट वह था इसी इसकोटी से वह था भाई अभी तक सही नहीं करवाई यहीं फे खड़ी है पूरा टूट फूट रखा ठीक है बाई तो यह गड़ी भी अपनी है तो कुछ इस तो अगर आज मौसम की बात की जाए तो आज मौसम कापी प्यारा हो रखा है और के बंद है तो गाइस मेरा दोस्त मुझे सिका रहा पता नहीं क्या क्या सिकारा वल बच गया वल तो उस दिन तो अब नीचे मार्केर थक पैदल ही जाना पड़ेगा अब घर से चावी भी नहीं लेगी स्कूर्टी की वाई तो अब यहां पर सिर्फ एक दुकान है जो ऐसी लोकल के लिए है उपर वालो के लिए तो मीन मार्केट नीचे है और वहां से अपने गाउं के कुछ इससे बताता हूं आपको कि अ अपने बताता है तो गाइस फाइनली डाग से हमने अपना फारसल ले लिया है इसको दुकान फे रखते हैं अब नीचे गाउं में जाना है तो यह है पीछे मेरे गाउंगे ना तीन चार हिस्स्य है वह यह कहां एक नीचे सब कुछ आपको वहां से दिखाए देगा खाल यह ज़क अब चलते हैं नीचे गवं में मैं गाउं के ही बीच में हूं तो गाउं का रास्ता कविए ङार गाउं का रास्ता आइ और सड़क भी。 हमारे गवं का चोत्र यहां पर कार कर। क्राम पांडम निर्तिया राम लीला सब कुछ होती है और बीच से गाउं का नजारा कुछ इस तरह से दिखाई देता है सामने पहाड़ों पर तो हम नीचे सेरा से भी आ गए हैं उपर यानि कि नीचे वाले खेत है जो उनकी देखवाल करने गए थे हम थोड़ी वहां पर और गाउं के सबसे उपर रहते हैं जो गाउं है यह उत्रखन टीरी गड़वाल का सबसे बड़ा गाउं है हमारे गाउं का आदा हिस्सा उस साइट है तो आदा हिस्सा उपर की साइट आदा हिस्सा मीचे की साइट है और एक खास बात मैं अच्छी लगी मुझे अपने गाहँ वालों में अगर कोई बाहर का भीड़ जाए या किसी की भी बाहर वालों के साथ लडाई हो जाए ना जाए हम दोनों के आपस में गाहँ में लडाई हो रही लेकिन जाएंगे सब एक साथ ना एक ता है मतलब ये अच्छी बात है जहां फे फैर फ्लाइंग मिलगी मिट देखती है कसम से कसम से रोजे की ये कोन है ये कोन है काई बीटे कोन कोन देखता है तो देखते है देखते है कसम से काई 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 वे जैंस काई काई झाल झाल